आम आदमी पार्टी के पार्शत ताहिर हुसेन को इस मा के आंसूँ का कसूरवार बताया जा रहा है आई बी के सिकूरिटी असिस्टेंट अंकित शर्मा की मा को रह रह कर वो मनजर याद आता है कि कैसे उनका बेटा इंसा करने वालों का शिकार बना आज तक के टीम अंकित शर्मा के घर तक पहुँची थी हमें अंकित शर्मा के घर की दरो दिवारों में दुख दर्द और मातम के बीच घुस्सा भी दिखा था क्योंकि वारदात के दिन 26 साल का अंकित ड्यूटी से घर लोट ही रहा था और उसके मुहले में बने माहौल ने अंकित को अपना शिकार बना लिया अंकित का परिवार और आसपडोस के लोग बिना किसी शखो सुभय के आपके पार्शत ताहिर हुसैन को कट घरे में खड़ा कर रहे हैं कि मडम यह बिल्दिंग यहां के जो ताहीर हुसैन की है और इसी आमादमी पाटी से रहे हैं इंकी बिलडिंग से ही फाइरिंग हुई है यूँ तो ताहिर हुसेन ने अपनी सफाई में खुद को ही हिंसा का पीडित बताया है और कहा है कि मेरे घर पर उपद्रवियों का कब जा हो गया था लेकिन आज तक को दिया अंटिवियो में अंकित के घर वाले जो कह रहे हैं वो ताहिर की दलीलों को जुटलाते हैं हुआ कि हुआ क्या सब्सक्राइब तो लड़का पकड़ा से निया खड़ा सा लड़का आपका बेटा यह अंकित के फादर है पताइए इनारोपो और वाइरल वीडियो के मद्दे नजर ताहिर हुसेन के खिलाफ कानून का शिकंजा कस गया है दिली पुलिस ने ताहिर और अन्य अग्यात लोगों के खिलाफ हत्या, आगजनी और हिंसा फेलाने का केस दर्ज कर लिया है ये केस दिली के दयालपूर थाने में दर्ज हुआ है इससे पहले ताहिर हुसेन के खिलाफ हत्या के आरोब की तहरीर भी दी जा चुकी है झाल झाल